नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Muhammad bin Tughluq के एक्सपेरिमेंट्स को यहाँ पे शुरू करेंगे। भाई अलाउद्दीन खिलजी ने जो जो भी एक्सपेरिमेंट्स किए हैं वो मैंने आपको बता दिया। तुगलक साहब देखते हैं। तुगलक साहब को वैसे भी काफ़ी सनकी कहा जाता था। ये जो जॉली एलएलबी 2 मूवी आई थी उसमें वो वकील जज के ऊपर कमेंट मारता है कि कुर्सी पर समझ के अपने आप को तुगलक मत समझिए। मतलब तुगलक की जो तुलना होती है ना, वो एक सटके हुए इंसान से, एक सनकी इंसान से करी जाती है। और तुगलक कुछ इस प्रकार का सन, सनकी इंसान था। मैं ये नहीं कहूंगा कि तुगलक में बुद्धि नहीं थी, तुगलक में बहुत बुद्धि थी, बहुत पढ़ा लिखा इंसान था। उसने बहुत इंटरेस्ट दिखाया एग्रीकल्चर में, बहुत सारे बोल्ड एक्सपेरिमेंट्स लिए, बहुत लर्नेड स्कॉलर था, उसको काफी ज्ञान भी था। ओके, तो आप कह सकते हो कि he was one of the most remarkable rulers of his age. Religion के बारे में उसको जानकारी थी, फिलोसफी के बारे में जानकारी थी, एक क्रिटिकल और ओपन माइंड था उसका। मुस्लिम मिस्टिक्स के साथ बातचीत करता था, हिंदू योगीज के साथ बातचीत करता था, जैन सेंट्स जैसे कि जिन प्रभु सूरी नाम का एक बहुत इंपॉर्टेंट जैन सेंट है, इनकी जो राइटिंग्स हैं वो जैन लिटरेचर में काफी इंपॉर्टेंट मानी जाती है। इसके साथ भी कहीं ना कहीं तुगलक ने बैठ के बातचीत करी है। और जब वो अलग-अलग धर्मों के लोगों के साथ बैठ के बातचीत करता था, तो जो मुस्लिम थियोलॉजियंस थे, धर्मगुरु थे, वो अक्सर कर तुगलक के ऊपर इल्जाम लगाते थे कि ये एक रैशनलिस्ट है, प्रॉपर तरीके से अल्लाह की बात नहीं मान रहा है, धर्म की बात नहीं मान रहा है। इस प्रकार के इल्जाम भी तुगलक के ऊपर लगते थे। और मैं आपको ये बता दूं कि तुगलक ने अपने एडमिनिस्ट्रेशन में नॉन मुस्लिम्स को भी जगह दी है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि हाई ऑफिसेस केवल उन लोगों को मिलेंगे जो हाई नोबल फैमिली को बिलोंग करते हैं, किसी एक नॉर्मल इंसान को भी वो हाई ऑफिस दे सकता था, किसी दूसरे धर्म के को भी दे सकता था। उसका रीजन क्या था? उसका रीजन था कि देखिए, जो भी एक एफिशिएंट रूलर होगा वो अपने रूल में तो कम से कम धर्म नहीं इन्वॉल्व करेगा। जो स्ट्रिक्टली धार्मिक लाइंस पे रूल करेंगे वो बैठ जाएंगे, चाहे आप मुस्लिम रूलर हो चाहे आप इंग्लिश रूलर हो। जितने भी कट्टर राजा आए हैं, ओके, कितना भी उनको ये दिखाया गया हो कि भाई बहुत धार्मिक तरीके से कट्टर थे, लेकिन वो लंबे समय चल नहीं पाएंगे। आप औरंगजेब का एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, आप ही आगे मैं औरंगजेब के बारे में पढ़ाऊंगा, मैंने पहले ही बताया, बेसिक जानकारी तो औरंगजेब के बारे में सबको पता है। औरंगजेब एक ऐसा राजा था जो कि कहीं ना कहीं हिंदूज के अगेंस्ट था, उसकी कुछ पॉलिसीज हिंदूज के अगेंस्ट थी, तो इसके चलते आप देखोगे कि उसका एडमिनिस्ट्रेशन कमजोर पड़ा। ओके, लेकिन तुगलक और अलाउद्दीन खिलजी के साथ ये प्रॉब्लम नहीं थी। तुगलक और अलाउद्दीन खिलजी इस बात को जानते थे कि भाई एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी में हम ये नहीं देख सकते कि मुस्लिम बंदा बैठा है कुर्सी पे या हिंदू बैठा बैठा है, वहां पे एफिशिएंसी इंपॉर्टेंट। हालांकि ऑब्वियसली बात है मोस्ट ऑफ देम टर्किश ही थे, ज्यादातर जो उसकी नोबल फैमिलीज में और इंपॉर्टेंट ऑफिस में बैठने वाले लोग टर्किश ही थे, बट कभी-कभी इंडियन हिंदूज को भी उन कुर्सियों पे बैठाया गया था, क्योंकि उनका एफिशिएंसी के बेसिस पे उनको वो जगह मिली थी। बहरहाल इसमें ज्यादा ना घुसते हुए मोहम्मद तुगलक बिन तुगलक के रेन की बात करते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक का जो रेन शुरू हुआ था ना, वो काफी आप कह सकते हो कि मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में शुरू हुआ था, एक इल्जाम के साथ शुरू हुआ था। मोहम्मद बिन तुगलक के ऊपर इल्जाम लगाया गया कि इसने अपने बाप को मारा था, गियासुद्दीन तुगलक को। ओके, कहीं ना कहीं मोहम्मद बिन तुगलक को एक हेस्टी और इम्पेशेंट बोला जाता था, और चूंकि वो इम्पेशेंट था तो वो जल्दी गद्दी पर बैठना चाहता था, ऐसा कई हिस्टोरियंस ने बोला है। तो उसके जो पिताजी थे सुल्तान घियासुद्दीन तुगलक, घियासुद्दीन तुगलक का राज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए सतीश चंद्रा में उसके बारे में ज्यादा बताया नहीं गया। हालांकि अलाउद्दीन खिलजी की जो कंसोलिडेशन की स्ट्रैटेजी थी उसको सुल्तान घियासुद्दीन तुगलक ने कंटिन्यू किया था। और सुल्तान घियासुद्दीन तुगलक बंगाल जीत के वापस आ रहे थे दिल्ली, तो वापस आते समय कहीं ना कहीं सुल्तान घियासुद्दीन तुगलक के ऑनर में एक बड़ा सा प्लेटफॉर्म बनवाया मोहम्मद बिन तुगलक ने। क्योंकि बंगाल जीत के आ रहे थे सुल्तान घियासुद्दीन साहब, तो ऑब्वियस सी बात है कि शान और शौकत से स्वागत करना पड़ेगा पान पराग के साथ। तो भाई मोहम्मद बिन तुगलक ने बोला कि भाई एक बड़ा सा आप एक वुडन प्लेटफॉर्म बनवाया कि भाई यहाँ पे हमारे शहंशाह आएंगे और सबको आगे सलामी देंगे कि बंगाल जीत के आ रहे हैं, दिल्ली सल्तनत का परचम बंगाल तक लहरा रहा है। इस सब चीजों की तरीके की चीजें थी। फरवरी 1325 में यहाँ पे घियासुद्दीन तुगलक की मृत्यु होगी। कारा मानिकपुर नाम की जगह, अफगानपुर विलेज भी कहते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक वुडन पेवेलियन बनवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, किसके लिए? सुल्तान घियासुद्दीन के लिए। सुल्तान घियासुद्दीन इसके ऊपर चढ़े और सुल्तान घियासुद्दीन के साथ उनका दूसरा बेटा प्रिंस महमूद खान भी थे। और महमूद खान कहीं ना कहीं तुगलक के कॉम्पिटिटर थे दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठने के लिए। तो सुल्तान का तो जाना जरूरी था, घियासुद्दीन तुगलक का, साथ साथ महमूद खान का भी जाना जरूरी था। इब्न बतूता ने साफ साफ अपनी हिस्ट्री में लिखा है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने कॉन्स्पिरेसी को हैच करके मारा है दोनों को, और उनके दोनों के मरने के बाद ही वो कुर्सी पर बैठ सकता था और इसलिए वो कुर्सी पर बैठा, ऐसा बोला है इब्न बतूता ने। हालांकि इसमें अलग अलग हिस्टोरियंस ने अपने अपने व्यू पॉइंट्स दिए। बहुत से हिस्टोरियंस ने ऐसा बोला है कि भाई ये जो घियासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हुई थी, ये प्लान मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। तो जो वुडन प्लेटफॉर्म बनाया गया था उसके ऊपर बड़े बड़े हाथियों को कैप्चर करके परेड करवाई गई, वो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कोलैप्स कर गया और घियासुद्दीन तुगलक भी मर गया, उसका बेटा महमूद खान भी मर गया और मोहम्मद बिन तुगलक उस पर नहीं था। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक क्यों नहीं था, तो हो सकता है कि कॉन्स्पिरेसी उसी की हैच की गई हो। और इसको किसको एक कर्स भी कहा गया, कर्स ऑफ द हेवेंस कहा गया। एक्चुअली में हुआ यह था कि आपने शेख निजामुद्दीन औलिया का नाम सुना होगा। शेख निजामुद्दीन औलिया जी की दरगाह भी है दिल्ली में, बहुत ही फेमस सेंट है मुस्लिम धर्म में। तो घियासुद्दीन तुगलक की शेख निजामुद्दीन औलिया के साथ बनती नहीं थी और एक समय पे घियासुद्दीन तुगलक ने Ghiyasuddin Tughlaq ने ये जो निजामुद्दीन औलिया थे इनको धमकी भी दी थी। तो जब यहाँ पे घियासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हुई तो सबने ये भी बोला कि ये तो शेख निजामुद्दीन औलिया का कहर है कि ये घियासुद्दीन तुगलक मर गया, क्योंकि शेख निजामुद्दीन औलिया के बहुत से फॉलोअर्स थे और ghiyasuddin Tughlaq की उसके साथ बन नहीं रही थी। ठीक है, कुछ बात नहीं मान रहे होंगे उसकी, वो एक अलग चीज़ है कि एग्जैक्ट इश्यूज क्या हैं उसमें हमको जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है भाई, तो अब भाई ghiyasuddin Tughlaq जा चुके हैं। अब अनक्वेश्चन रूलर कौन है दिल्ली सल्तनत की गद्दी का? तो Muhammad bin Tughluq है। Muhammad bin Tughluq गद्दी पर बैठा। जो उसका पहला कंट्रोवर्शियल डिसीजन था वो डिसीजन था transfer of capitalfromdelhitodaulatabad. इसके बारे में हम लोग काफी बात कर चुके हैं। अगर आप देखो तो देवगीर ये जो कैपिटल थी ये किसकी थी? यादवास की कैपिटल थी। मैंने आपको एक समय पे बताया था कि यादवास की कैपिटल थी देवगीर, और इसको कब्जाया किसने था? अलाउद्दीन खिलजी ने कब्जाया था, उसके गुलाम मलिक कफूर ने। और बाद में कंसोलिडेशन के समय पे तुगलक वंश ने भी देवगीर के ऊपर कब्जा कर लिया था। और ये जो देवगीर वाली इलाका था, ये जो पूरा का पूरा यादवास वाला इलाका था, मैंने पहले भी आपको बताया है, ये दिल्ली सल्तनत के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि अगर आपको नॉर्दर्न इंडिया से सदर्न इंडिया जाना है तो रास्ते में देवगीर तो पड़ेगा ही पड़ेगा, तो इसके ऊपर डायरेक्ट कंट्रोल जरूरी था। और Muhammad bin Tughluq ने इसके ऊपर डायरेक्ट कंट्रोल किया था और बहुत लंबे समय तक देवगीर में गवर्नर बन के भी रहा था दिल्ली सल्तनत का ऑन बिहाफ ऑफ घियासुद्दीन। कौन? Muhammad bin Tughluq. अब यहाँ पे Muhammad bin Tughluq को लगा कि एक काम करते हैं, दिल्ली तो बहुत नॉर्थ में, अगर आप देखो ये हमारा नक्शा, तो यहाँ कहीं ऊपर दिल्ली है और यहाँ कहीं देवगीर है। तो उसने बोला कि अगर ये पूरा का पूरा इलाका हमारे पास है तो यहाँ से क्यों राज करें, एक काम करते हैं देवगीर चलते हैं, तो देवगीर से नॉर्थ का इलाका भी कब्जा लेंगे और साउथ के इलाके भी ध्यान से रख लेंगे। तो टेक्निकली देखा जाए अगर आपका एक बहुत बड़ा इलाका है तो आपकी कैपिटल कहीं बीच में होनी चाहिए, तो बीच से आप हर जगह पे कंट्रोल पालोगे। ये टेक्निकली सोच होनी चाहिए और सोच कहीं ना कहीं आपको सही भी लगेगी। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम क्या थी कि देखिए दिल्ली की गद्दी पावर की गद्दी थी। Muhammad bin Tughluq ने पहले बोला चलो भाई देवगीर। अभी देवगीर जाने के लिए उसने बहुत सारे लोगों को इकट्ठा किया। वैसे तो बहुत सारी जगहों पे आपको लिखा है कि जो कैपिटल ट्रांसफर एक्सरसाइज थी इसमें यह बताया गया है कि भाई पूरी की पूरी दिल्ली की आबादी को ही लेके चला गया Muhammad bin Tughluq. लेकिन Satish Chandra साहब ने यहाँ पे बताया है कि पूरी दिल्ली की आबादी को लेके नहीं गया था Muhammad bin Tughluq. जो बड़े-बड़े नोबल्स थे, जो राजे रजवाड़े लोग थे, उनके जो पहचान के लोग थे और थोड़ी बहुत आबादी वो लेके गया था, पूरा दिल्ली लेके नहीं गया था। ये कैसे पता चलता है? ये ऐसे पता चलता है कि Muhammad bin Tughluq के दिल्ली छोड़ के जाने के बाद भी दिल्ली एक इंपॉर्टेंट कल्चरल सेंटर रहा, एक इंपॉर्टेंट ट्रेड सेंटर रहा, एक इंपॉर्टेंट बिजनेस सेंटर रहा। दिल्ली शहर खत्म नहीं हुआ है। बहुत सारे लिटरेरी सोर्सेज में हमने देखा है कि ये लिखा रहता है कि जैसे ही Muhammad bin Tughluq ने दिल्ली से देवगीर में अपनी कैपिटल शिफ्ट की, दिल्ली बेकार शहर हो गया, डेजर्टेड हो गया, वहां कोई रहता नहीं था, ऐसा कुछ भी नहीं है। Satish Chandra साहब यहाँ साफ साफ बता रहे हैं कि दिल्ली एक इंपॉर्टेंट कल्चरल और ट्रेड सेंटर रहा है कैपिटल शिफ्टिंग एक्सपेरिमेंट के बाद भी।
कुछ और वजहें थी कि यहाँ पे इतना प्रोएक्टिव बेसिस पे मोहम्मद बिन तुगलक अपनी कैपिटल को देवगीर शिफ्ट करना चाहता था। एक्चुअली में जो साउदर्न इलाके थे जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के डायरेक्ट कंट्रोल के अंदर थे, ट्रेवनकोर, वारंगल की जो प्रिंसिपैलिटीज थी, ये दिल्ली सल्तनत के डायरेक्ट कंट्रोल के अंदर थी। अब अक्सर कर ये जो प्रिंसिपैलिटीज थी ये बगावत कर देती थी। और अब समझिए दिल्ली सल्तनत का भी जो शाही खानदान है, वो शाही खानदान में बहुत सारे नोबल्स हैं। खुद मोहम्मद बिन तुगलक का एक कजिन था जिसका नाम था गुरशाब। अब इन नोबल्स के भी अपने सपने हैं और उन सपनों में इनको अलग अलग जगहों की गवर्नरशिप चाहिए। मोहम्मद बिन तुगलक से बनी नहीं, मोहम्मद बिन तुगलक ने गवर्नरशिप दी नहीं, तो इसमें से बहुत सारे रेबल कर देते थे। और रेबल करने के लिए सबसे बेटर जगह क्या थी? साउथ इंडिया में चले जाओ। तो ये जो गुरशाब था ये भी साउथ इंडिया में जाके चला गया। ओके, और साउथ इंडिया में इसने बगावत कर दी मोहम्मद तुगलक के अगेंस्ट। तो गुरशाब से लड़ने के लिए मोहम्मद बिन तुगलक को खुद आर्मी लेके जाना पड़ गया। ये जो गुरशाब था ना, ये कंपली के राजा के पास जाके छुप गया था। तो कंपली का जो राय था उससे तुगलक ने बोला कि भाई इसको हमको वापस करो। कंपली ने बोला वापस नहीं करेंगे, जंग छिड़ गई। एक साल तक लगभग ये जंग चली, लेकिन कहीं ना कहीं फिर से मोहम्मद बिन तुगलक ने इस इलाके को जीत लिया। तो ओवरऑल मोहम्मद बिन तुगलक को लगा कि यार ऐसे तो रेबेलियन हमेशा ही होते रहेंगे, तो काम कैसे बनेगा, तो एक काम करो देवगीर में कैपिटल शिफ्ट कर दो। ठीक है भाई। अब जितने बड़े लोग थे, पॉलिटिशियंस हो गए, खुद मोहम्मद बिन तुगलक हो गए, बड़े बड़े जो फकीर सेंट्स थे, ये तो पहुंच गए दौलताबाद। अच्छा, यहाँ पे देवगीर को दौलताबाद भी बोला गया, तो दौलताबाद देवगीर एक ही बात है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो जब देवगीर का जो रास्ता था ना, 1500 किलोमीटर था दूर था दिल्ली से, तो जो पॉपुलेशन भी दिल्ली से दौलताबाद जा रही थी, बहुत सारे तो रास्ते में ही मर गए। भले ही मोहम्मद बिन तुगलक ने रास्ते में बहुत से सराय खाने बना रखे थे, लोगों के रहने की जगहें बना रखी थी, लेकिन अब इतनी बड़ी कह सकते हैं ना कि ग्रुप में लोग अगर इतना लंबा रास्ता तवर करके जाएंगे तो कभी ना कभी तो उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बहुत से लोग इस जर्नी के समय पे मर गए, कुछ लोग बीमार पड़ गए क्योंकि समर का वो सीजन था, और जो लोग फिट एंड फाइन दौलताबाद पहुंच गए वो थोड़ा परेशान भी फील करने लगे। दे फेल्ट होम सिक। बहुत लंबे अरसे से वो दिल्ली में रह रहे थे, दिल्ली को अपना घर समझते थे, दिल्ली की सड़कों से वो वाकिफ थे। अब वो एकदम से नई जगह पे पहुंच गए हैं, दौलताबाद में पहुंच गए हैं, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो एक डिसकंटेंट था, एक गुस्सा था मोहम्मद बिन तुगलक के अगेंस्ट में। मतलब कि ऐसा था ना कि यार देखो, तुगलक ने तो डिसीजन ले लिया और डिसीजन बोला इंप्लीमेंट करो, लेकिन जो लोग हैं वो तो परेशान हो गए ना। लोगों को, जो लोग भी गए थे, पूरी दिल्ली तो नहीं गई थी, बट जो लोग भी दौलताबाद गए थे वो कहीं ना कहीं तुगलक से नाराज थे यहाँ पे। ओके, और आप देखोगे कुछ साल बाद तुगलक को भी दौलताबाद छोड़ के वापस दिल्ली आना पड़ा। वजह क्या थी? वजह सिंपल थी। सिंपल ये थी कि भाई देखिए, अगर आप नॉर्थ इंडिया में रह के साउथ इंडिया को कंट्रोल नहीं कर सकते तो आप दौलताबाद में रह के दिल्ली को भी कंट्रोल नहीं कर सकते। दिल्ली की पॉलिटिक्स भी अपनी अलग थी। दिल्ली को नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से ये मंगोल के अटैक का खतरा था, तो बहुत सारे खतरे दिल्ली के सामने भी थे। तो एक समय के बाद मोहम्मद बिन तुगलक को ये समझ में आ गया कि अगर दिल्ली में रह के साउथ इंडिया पे कंट्रोल नहीं हो सकता तो at the same point of time Deogir Daulatabad में रह के दिल्ली के ऊपर भी प्रॉपर कंट्रोल नहीं हो सकता, नॉर्थ इंडिया को नहीं जीता जा सकता।
तो ये जो कैपिटल शिफ्टिंग एक्सपेरिमेंट था ये जरूर फेल हो गया मोहम्मद बिन तुगलक का, लेकिन क्या ये पूरी तरीके से फेलियर था? क्या इसका कोई भी बेनिफिशियल एडवांटेज नहीं था? देखिए ऐसा नहीं है, बहुत से बेनिफिशियल एडवांटेज थे। लिटरेचर के फील्ड की अगर आप बात करोगे, आप चाहे इंडिया में उर्दू लिटरेचर के बारे में पढ़ लो, चाहे आप हिंदी लिटरेचर पढ़ लो, चाहे आप पाली लिटरेचर पढ़ लो, अवधी, खड़ी बोली, ब्रज भाषा, इन सब भाषाओं के बारे में जब आप पढ़ोगे ना, हर चीज पे इंपैक्ट आए। इवन जो साउथ इंडिया की भाषाएं हैं ना, उनकी स्क्रिप्ट उठा के देख लो, उनकी स्क्रिप्ट में आपको बहुत सी पर्शियन शब्द, बहुत से हिंदी शब्द मिल जाएंगे। कहीं ना कहीं जो ट्रांसफ्यूजन का जो प्रोसेस शुरू हुआ है ना, ये जो इंटरेक्शन, कल्चरल इंटरेक्शन का प्रोसेस शुरू हुआ है ना, ये मोहम्मद बिन तुगलक के इसी एक्सपेरिमेंट की वजह से शुरू हुआ था। मोहम्मद बिन तुगलक जो इतनी बड़ी आबादी को लेके गया साउथ इंडिया में, उसके चलते ही जो नॉर्थ इंडिया के लोग थे और जो साउथ इंडिया के लोग थे वो कल्चरली एक दूसरे के क्लोज आने लगे। बहुत सारे पीर फकीर और नॉर्थ इंडिया के रिलीजियस डिवाइंस गए और दौलताबाद में सेटल हो गए, और वो अपने पर्शियन कल्चर को साथ साथ नॉर्थ इंडियन कल्चर को साउथ इंडिया में लेके आए। और ऑब्वियस सी बात, अगर साउथ इंडियन कल्चर के साथ मिक्सिंग होगी तो ना पूरी तरीके से साउथ इंडियन कल्चर खत्म होगा, ना नॉर्थ इंडियन कल्चर खत्म होगा, दोनों में एक मिक्स सा नजर आएगा। तो डेक्कन के कल्चरल, रिलीजियस और सोशल आइडियाज यहाँ पे नॉर्थ इंडिया के कल्चर से तो अफेक्ट हुए ही हुए, टर्किश कल्चर से भी कहीं ना कहीं अफेक्ट हुए। एक प्रकार का कल्चरल इंटरेक्शन शुरू हुआ नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया के बीच, जिसके रेमिनेंट्स आज भी साउथ इंडिया में देखने को मिलते हैं। बहुत से शब्द आपको तमिल, तेलुगु, हर प्रकार की भाषा में मिल जाएंगे जो इसी ट्रांसफ्यूजन की वजह से बने थे। फिर एक और स्टेप के बारे में बात करते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के, और वो है टोकन करेंसी। अरे भाई, ये जो टोकन करेंसी वाला आपका कह सकते हो कि मोहम्मद बिन तुगलक का एक्सपेरिमेंट था, ये ऐसा नहीं था कि पहली बार कोई टोकन करेंसी के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा हो। उस समय तक दुनिया में बहुत सी जगहों पे टोकन करेंसी के एक्सपेरिमेंट हो चुके थे। प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम ये थी कि देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक के पास चांदी थी नहीं, और चांदी के सिक्के थे, और सोना उतना था नहीं कि सोने के सिक्के बना लो। उस समय तक चाइना के कुबलई खान ने भी टोकन करेंसी इशू की थी, और जो मंगोल रूलर था ईरान का गजान खान, उसने भी टोकन करेंसी इशू की थी। तो टोकन करेंसी यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक ने भी सोचा कि एक काम करते हैं, एक ब्रॉन्ज कॉइन को इशू करते हैं, उसकी वैल्यू मैं सिल्वर टंका के बराबर ही रखूंगा। चूंकि सिल्वर नहीं है तो ब्रॉन्ज है, तो ब्रॉन्ज से कम से कम कॉइन तो बन जाएगा, कम से कम टर्की तो होगी, मतलब करेंसी तो होगी। और इस करेंसी के बहुत से स्पेसिमेन, इस सिक्के के बहुत से स्पेसिमेन्स आपको इंडिया के बहुत से भागों में मिल जाएंगे। Even in museums, in many Indian museums आपको ये तुगलक की करेंसी वाले बहुत से साक्ष्य मिल जाएंगे। तो ये जो टोकन करेंसी का आइडिया था ये इंडिया में नया था। वैसे उस समय पे जैसा कि मैंने बताया कुबलई खान चाइना और गजान खान जो ईरान का था वो इंप्लीमेंट कर चुके थे, बट इंडिया में आइडिया ना नया था।
तब नए आइडिया को जल्दी कोई ट्रेडर एक्सेप्ट नहीं करता है। तो ऑब्वियसली बात है, हमारी जो ट्रेडिंग क्लास के लोग थे, बिजनेस क्लास के लोग थे, उनको ये नया आइडिया पसंद नहीं आ रहा था। लेकिन तुगलक साहब तो तुगलक हैं। मोहम्मद बिन तुगलक ने बोला कि करो तो करो, भाई वो ना तो सुनेगा नहीं, और जो ना बोलेगा उसका सर कलम करने पर उतर आएगा। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने बोला कि यही चलेगा, तो मजबूरी में सबने इस्तेमाल करना शुरू किया। और ये जो टोकन करेंसी वाला आइडिया था इंडिया के अंदर, ये सक्सेसफुल भी होता, बट ये एक शर्त में सक्सेसफुल हो सकता था, अगर टोकन करेंसी इशू करने की अथॉरिटी केवल केंद्र की सरकार के पास हो। लेकिन यहाँ पे टोकन करेंसी इशू करने की अथॉरिटी सबके पास आ गई। कैसे? ब्रॉन्ज की कमी थी नहीं। अभी ब्रॉन्ज के एक सिक्के के ऊपर ये करेंसी है, कैसे आप प्रूव करोगे? तो एक सील आती थी, करेंसी की एक सील आती थी तुगलक डायनेस्टी की। उस सील को अगर आप एक ब्रॉन्ज कॉइन के ऊपर मार दो गर्म करके, तो वो एक लॉज, मतलब एक वैलिड सिक्का हो जाएगा। अब हुआ ये कि ये सील काउंटरफीट हो गई। इस सील की बहुत सारी कॉपीज बन गई इंडिया के अंदर, और हर जगह पे भट्टी में वो जो ब्रॉन्ज का कॉइन था उसके ऊपर बना बना के लोग सील मारने लग गए। तो अब आप समझिए, ये कॉइन्स केवल अब तुगलक नहीं इशू कर रहा है, हर घर में जहाँ पे भी एक भट्टी है, जहाँ पे तांबे को पिघला के कॉइन बना के उसके ऊपर सील मानी जा सकती है, हर जगह पे ये कॉइन्स बनने लगे। मतलब बहुत ज्यादा करेंसी मार्केट में आने लगी। आज की डेट में जो इंडियन रुपी वाला नोट है वो आरबीआई इशू करता है, भारत सरकार और आरबीआई के पास अथॉरिटी है इशू करने की। अब अगर मेरे आपके जैसे लोग ये नोट घर में बनाने लगेंगे तो क्या इंडियन रुपीस की कोई वैल्यू रह जाएगी? ऑब्वियसली नहीं रह जाएगी। तो किसी भी करेंसी को इशू करने की अथॉरिटी हमेशा सोवरेन के पास होनी चाहिए, हमेशा उस देश की सरकार के पास होनी चाहिए। और अगर ये अथॉरिटी आपके पास चली जाती है तो आपकी सोवरेनिटी चली जाती है। और कुछ यही हुआ यहाँ पे, इतनी ज्यादा काउंटरफिटिंग शुरू हो गई करेंसी की, हर घर में डुप्लीकेट करेंसी बनने लगी, इतना ज्यादा पैसा मार्केट में सर्कुलेट होने लगा कि चीजों के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए। मोहम्मद तुगलक को समझ में ही नहीं आ रहा हुआ क्या। जब मोहम्मद तुगलक को पता चला कि यार ये तो ज्यादा ही गड़बड़ हो गई, तो मोहम्मद तुगलक ने बोला कि ठीक है भाई, मैं सिल्वर कॉइन इशू कर रहा हूं, जिन लोग के पास भी ब्रॉन्ज कॉइन्स हैं मेरे पास आओ और आके बदलो। दिल्ली में उसके महल के बाद इतना ऊँचा पोथा लग गया वो पुराने कॉइन्स का, बहुत महीनों तक वो वहीं पड़े रहे, बहुत सालों तक वो वहीं पड़े रहे। और कॉइन एक्सचेंज करने के चलते मोहम्मद बिन तुगलक की ट्रेजरी भी खाली हो गई। अरे ट्रेजरी में तो लिमिटेड पैसे हैं ना, अब पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट से लोग चले आ रहे हैं उस ब्रॉन्ज के सिक्के को लेके कि साहब मेरा बदल दो, मेरा बदल दो, तो ट्रेजरी में तो लिमिटेड पैसा है, कितना सिक्का बदलोगे। तो उस समय में तुगलक का दिमाग खराब हो गया कि ये हो क्या गया। तो ये जो दो एक्सपेरिमेंट्स हमने पढ़े कि भाई दौलताबाद से देवगीर, मतलब सॉरी दिल्ली से दौलताबाद या फिर दिल्ली से देवगीर, दोनों बोल लो क्योंकि दौलताबाद देवगीर एक ही चीज है। ये जो कैपिटल शिफ्टिंग का जो आप कह सकते हैं एक्सपेरिमेंट था तुगलक का, साथ साथ ये जो टोकन करेंसी इशू करने वाला एक्सपेरिमेंट था, ये दोनों फ्लॉप हो चुके हैं। ठीक है, अगली वीडियो में मैं आपको मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कुछ और बहुत अच्छी चीजें बताऊंगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप देखोगे कि मोहम्मद बिन तुगलक का कराची एक्सपेडिशन, मोहम्मद बिन तुगलक का खुरासन एक्सपेडिशन, मोहम्मद बिन तुगलक ने जो एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स किए हैं, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, भले ही यहाँ पे पैसों का बहुत नुकसान हो गया था मोहम्मद बिन तुगलक को इस टोकन करेंसी वाले इवेंट में, लेकिन मैं आपको यह भी बता देता हूं कोई बहुत लॉन्ग टर्म इंपैक्ट नहीं हुआ था। ऐसा नहीं हुआ था कि उसकी ट्रेजरी खाली हो गई तो मोहम्मद बिन तुगलक खत्म हो गया, नहीं। इब्न बतूता ने साफ साफ बता रखा है, इब्न बतूता 1333 में दिल्ली आया था। ऐसा नहीं था कि उस टोकन करेंसी को बदलने के चलते ये आपकी दिल्ली सल्तनत की ट्रेजरी खाली हो गई तो मोहम्मद बिन तुगलक खत्म हो गया, नहीं। बहुत लंबा इंपैक्ट मोहम्मद बिन तुगलक पे नहीं पड़ा। मोहम्मद बिन तुगलक इस झटके से जल्दी रिकवर हो गया था, बट कहीं ना कहीं ओवरऑल उसके फेल्ड एक्सपेरिमेंट्स में इस टोकन करेंसी वाले एक्सपेरिमेंट को गिना जाता है। जल्दी मैं अगली वीडियो में आपके साथ चीजें कंटिन्यू करूंगा। Thank you for watching friends. I hope आपको इन लेक्चर्स को सुनने में मजा आ रहा हो। अपने व्यू पॉइंट्स लगातार नीचे छोड़ते रहिएगा। आपके व्यू पॉइंट्स से मुझे पता चलता रहता है कि आप लेक्चर के बारे में क्या सोच रहे हो और मैं उस हिसाब से अपने इंप्रूवमेंट्स करता हूँ। Have a great day, good bye.